जोना की जिंद्दगी में देखते हैं जोना की जिंदगी में जब हम पढ़ते हैं परमेश्चुर के वच्चन में से परमेश्चुर ने उससे बात की कि जोना तुझा नील में को चला जा पर वह गहां को जा रहे हैं? तर्शीज को बाग रहा है अलिलुया परमेश्वर बोला जो ना नीन में को जा पर वो कहा जा रहा है तर्शीज को जाना कहीं है और जा कहीं रहा परमेश्वर कुछ कहा रहा है और वो कुछ ही कर रहा है पर परमेश्वर ने उसके तरफ देखा जब वो उल्टे जहाद में बैठ गया कि दूसरी जगा में जहाद उसने पकड़ लिया बाड़ा देकर तो परमेश्वर ने देखा कि मेरा बंदालों किसी और ही बिशा में जा रहा है मैंने इसको कहीं और बेचा है तो यह जा गई और ही रहा तो हम खुद ही खुद उस कस्ट में पस्ते चले जाते हैं बहुत बार हम खुद परमेश्वर की जोजना में रुकावटे पैदा करते हैं परमेश्वर के दास ने रुकावट को पैदा किया तो उसकी जिन्दगी में वो कस्ट आगे परमेश्वर के दास के बारे में भी हम जब इनसे सुनते हैं तो ये भी परमेश्वर से कुछ परे हो गेते हैं इन्होंने भी अपनी जिंदगी में परमेश्वर की जोजना को पूरा होने के लिए रोका इन्होंने भी अपनी जिन्दगी में परमेश्वर की जोजना को पुरा होने के लिए रोका पर परमेश्वर अपना काम कैसे करवाना है वो बली बांदी जानता है परमेश्वर अपने दास को जेल में ले गया जेल में जैसे जोना को आंदी में अभी तुफान में जेल भी अभी तुफानों में है अलेलुया परमेश्वर की जोजना कुछ थी और ये कुछ कर रहे हैं वहाँ पर जाकर परमेश्वर ने इसे बात की कि जिस काम के लिए मैंने तुझे चुना था जिस काम के लिए मैंने तुझे बेजा था वो कहा है अलेलुया परमेशुर जानता है कि मेरी जोजना को तुपूरा नहीं कर रहा तो मैंने तुझे किस परकार काम करवाना है परमेशुर ने अपने दास से बाचित की चर्च की स्थाफना की हललुया अयए तालीक जाकर परमेशुर का दनिभात करें की परमेशुर ने इस परकार से चाहे हमें कष्ट भोगना पड़ा उस कष्ट में भी परमेशुर ने अपनी सेवकाई को अपने दास के दवारा लिया है हललेलुया जब हम परमेश्वर की जोजना से बागे के तो परमेश्वर हमें सिमट कर ले आएगा अपनी जोजना के काम करने के लिए जितना मर्जी बागने, जोना बागा, आखिन में क्या हुआ, उन्होंने चिठी डाली, और बोले तू कौन है, बोला कि मैं इपरी हूँ वो बोले कि तू कौन है बाई, वो बोलता कि मैं सेनाओ के यहोवा को मानने वाला परमेश्वर का दास हूँ, हालेलुया, वो बोले अब हम क्या करें, वो बोला कि कुछ ना करो, मुझे उठाकर समंदर में खेक दो, उसको पता लग गया कि मैं परमेश्वर से गुम रहा वोला तो उनोंको बड़ी प्रात्ना की, कि प्रभू हमें इसकी मौत का पंदा हमारे उपर, ना हमें इससे माप करना, उनोंने यहां तक भी कोशिश की कि हम इसे कहीं किनारे पे लगा के इसको कई साइड में फेक तेंए, पर ऐसा नहीं हो सका, जैसे ही उनोंने उसे पानी जोजना हर एक काम पर मेशना परन्यूक्त किया हुआ था जोजना कें Einsatz में भर था अभी पर मेश्वुर से बागा है उसका दन पर मेश्वु उसके देना चुरूáis कार तीन दीन, तीन रात उस मश्य के पेट में रहा, मश्य कोई ऐसे ही नहीं होगा कि एक तम से ऐसी बेटा रहा होगा, आलेलुया, मश्य जब आप देखते हैं, एक बड़ा, बड़ी मश्यी, जब एक चलती है तो उपर को चलाम भी लगाती है, इधर उधर भी टपुशिया मार इधर उधर उधर से पता नहीं कीदर कीदर को जाती होगी, तो जोना विचारा एक तम सुरनों कर बैठा होगा कि प्रभू किस तरीके से मुझे निकाल ले, आलेलुया, तो बोलता होगा, मैं पहले ही चला जाता तो इतने फंदे में, ना बसता, मश्यी कभी उड़ी पुल परमेश्वर की जोजना से, तो परमेश्वर जानता है कि मुझे किस परकार से तुझे काम लेता है, अलेलुया, जोना ने बहुत कोछित की कि मैं परमेश्वर की जोजना को पूरा ना कर सकूं, तीन दिन, तीन रात उस धंड में, उस कष्ट में उसे रहना पड़ा, आकिर में अंदर में प्रात्ना कर दे कि प्रभू मुझे माप कर मैं फिर तुसे तेरे सामने चलूँगा तू जैसा कहता है मैं वैसा करूँगा प्रभू मुझे माप कर दे जब आज़ों के साथ प्रात्ना करनी शुरू की तो परमेश्वर ने मच को आगया दी कि तू इसे उगल ने अलिलुया में उफल मूस्त और उसे उंगा शॊनगा जब उसने पात न के पार्चातिया टी向 जिपा कैड़र हम यहां पर खिर हमके सब्स बोले कि यहां पर उक्राइब क्या प्वाब ₯ स्यतनी में व्रीुघ कुने ऐलृ जो , व्र०ाइब आपनकि कारें जो। तो परमेशर उससे बात करता है कि मैंने इनको माग कर दिया है जिस घर को मैं नाज करने वाला था जिस राज़ को मैं नाज करने वाला था उसको मैं आज माग करता हूँ हलेलुया वहाँ पर आगे जाके जब हम पढ़ने हैं पर लिखा एक लाख बींस हजार से ज्यादा लोग वहां पर थे जिनको परमेशर ने जोना के दुवारा बचाया, हलेलुया, तो हमारी जिन्दगी में परमेशर की जोजना बहुत आयस से है, अगर हम परमेशर के साथ खराई के साथ चलते हैं, परमेशर के साथ वफदारी के साथ चलेंगे तो परमेश्वर की जोजना को पूरा होने से कोई भी बात रोक नहीं सकती हालेलूया कोई पास्टर कोई विश्वासी कोई आपका लिकारी कोई आपका जो कुछ भी हो पर्दान मंद्री तक भी परमेश्वर की जोजना को पूरा होने से कभी भी रोक नहीं सकत जब परमेश्वर ने आपको चुन लिया तो कोई भी बाद आया है आपको केवल क्या करना है आपको विश्वास के साथ परमेश्वर के साथ खराई में चलना है अलेलूया परमेश्वर चांचता है कि कौन मेरे साथ विश्वास के साथ चलता है इसलिए जब कोई आप से कहे क जिन्दकी में जब पर्मेशर नहीं हुए शार्ब करते आप को बताया गया कि कितने तसी है कितने कष्टों के बाद पर्मेशर ने अपनी जोजना को जिन्दकी में पूरा किया जुरूरot । कि आज फहा हम करंगे साथ पर्मेशर के समुख चलें हालेलुया अजय तोड़ी दर हम अपने आखों को बंद करें और परमेश्वर से प्रात्ना करें कि प्रभु तेरी जोजनाई जो भी हमारी जिंदगी के लिए हैं आज हमारी जिंदगी में प्रभु जी आप पूरा होने के लिए मदद करें मेरे खुदावन आज हो सकता है कोई परिशानी आपकी जिंदगी में हो आज हो सकता है कोई गलत बात आपकी जिंदगी में हो आज कोई रुकावट आपकी जिंदगी में हो जिससे आप परमेश्वर से दूर हो गए हैं प्रियों परमेशोर का वच्चन में आपने देखा किस परकार समय को व्यर्थ जब हम करते हैं तो परमेशोर हमें एक कस्ट में लेकर फिर दुबारा वापिस ले आता है समय बरवाद करने से कोई फैदा नहीं है आये थोड़ी देर अपने हाथों को उठा करें थोड़ी देर प्रातना करें परमेशोर से कि प्रभू अगर मैं तुझसे दूर हो गया हूँ तेरी जो जोजना की प्रभुजी उससे मैं दूर हो गया हूँ खुदाबंद आप मुझे शू लिजे प्रभुजी मैं फिर से तेरे समुक में आना चाहता हूं खुदाबंद आप मुझे शू लिजे एक बार फिर से अपनी आवाजों को उठाकर हम प्रातना करें प्रमेशोर से कि प्रभुजी पिए प्रभुजी आप मेरी चिन्दगी में अपनी जोजना को पूरा करे इना परमेश्वर हमारी परिवारों में अपनी योजना को पूरा कर रिखा दे लूए हो फवीतर परमेश्वर हमारे ख्यालाग को बदल दीजै प्रभुजी हम जोना के यह से तुसे दूर नहीं होना चाहते प्रभू आप प्रभू, हमें अपने प्रभू बचल के साथ जैसे आपने सिखाया वैसे चलने के लिए प्रभुजी आप सहाईता करें अयां प्रापना करते हैं महान सर्वेशक्ति मान पिदा परमेश्वर प्रभू बचल के साथ एक खराईं के साथ ख़राईं के साथ एक खराईं के साथ हमें तेरे साथ चलने के लिए प्रभू जी आप हमें इस्तमाल करें मेरे प्रभू जी सारी महमा हमारी जिंदगी से प्रभू तरे नाम को मिल जाए हम किसी जो के लिए मेरे प्रभू आप हैं जो हमें प्रभू इस्तमाल करतें मेरे खुदाबंदर आपकी योजदे जो भी हैं खुदाबंदर वो सम्हारी सिंदगी में पूरी हो जाएं और जो भी रुकाफते हैं य Tenn身 मसीख के एंडा हैं उन उन सारी रुकाफतों को हम दूर कर दे अम्धाफ़ते हैं इस प्रातना को प्रभी ये शुमसी के समती नाम से मांगते हैं आमें